मुलाना आजाद नेशनल उर्दू इन्वेस्टी के इस तालीम और नशिस्त में मैं दॉक्टर अफ्रूर जालम एसोसियेट प्रोफेसर डिपार्टमेंट अप्रिटिकल साइन्स खेर मगदम करता। अफलातून ने उस जमाने में अपने सियासी नजरिये को पेश करता है जो इनसाफ कहलाता है। उसकी तीन किताबें जो एहम है इसमें उसको जानने के जरूरत है। पहला रिपाबलिक जिसको जम्हुरियत प्यासत भी कहते हैं दूसरा स्टेट्समें जिसको मदब्बिर भी कहते हैं उर्दों में और तीसरा लाज गवानीन इसको कहते हैं। तो जो पहली खिदाब है रिपाबलिक उसमें अपने इनसाफ के नजरिये को कायम करता है जो इस मकसद से लिखी गई कि कैसे एक शहरी मुम्लिकत में एक मिसाली हकोमत कायम की जाए। अफलातून अपने उस खिदाब रिपाबलिक में इन चार मुखतलिफ नजरियात को खारिश करते हुए अपने नजरिये को पेश करता है जिसकी बन्याद है एक मिसाली मुम्लिकत को कायम करना वह यह कहता है कि एक मिसाली मुम्लिकत कायम करने के लिए जो शरायत है उसको सम हमने इससे पहले बात की थी इस पे हमने कहा था कि आईडियल स्टेट वो स्टेट है वो एक ऐसा ममलिकत है जहां पर हर शहरी अपनी काम को बखोबी अंजाम देता है एक ऐसी ममलिकत है जहां का हुकमरा लोगों के हर जरूरत का ख्याल लगता है वो एक ऐसी ममलिकत है जो अप ये सलाहियत है कि गलत और सही में फर्क कर सके पहली चीज़ कि जितने भी उस वक्त के रस्मी ख्यालात थे इनसाफ पे उसको एक तनकीदी जाइजा लेते हुए अपनी बात कहता है कि जस्टिस जो है एक हुमन वर्चू है इनसान की एक नेकी है एक अखलाकियत है जो इनसान क के अंदर पिनहा है उसके रूह में उसके जिसम में क्योंकि इनसाफ एक ऐसा नजरिया है एक ऐसा हालात है जो कभी भी किसी सुर्ट में भी घलत नहीं कर सकता उसकी बुन्इा ईखलाकियत है इसले एक ऐसा समाज बनाए जहां पे समाजी बेदारी जो है इस तरह की होको वह कानूनी नजरिया नहीं है वो लीगल जस्टिस नहीं है इसका जो जस्टिस है जो इसका इनसाफ है वो एक स्यासी इनसाफ है एक इखलाकी इनसाफ है वो एक नेकी के बुनियात पर काइम है और एक समाज के बहतर निजाम पर काइम है तो कुछ खुसोसियात अपनी जस्टिस के बारे में बताता है Division of labor महनत की तखसी एक ऐसा समाज जहां पे रहने वाले लोगों के काम बटे हुए हूँ अब उनकी महनत की बन्याद पे उनकी काबिलियत की बन्याद पे उनकी सलाहियत की बन्याद पे उनके उस अनासिर की बन्याद पे जो उनकी रूह पे उसके जिसमे काफे गालिब है तो Division of labor दूसरा Functional Specialization एक ऐसा समाज जहां के रहने वाले तमाम शहरी और तमाम लोग अपने काम में महारत रखते हों तो पहला हमने देखा Division of labor दूसरा Functional Specialization हर शहरी जिस काम में और सलाहियत रखता है उसमें वो महारत भी हासिल करे Means mind your own business अगर आप असाजा है तो आपको अच्छी इल्म हासिल करनी हो अब बहतर से बहतर तालीम देना है अगर आप शू मेकर हैं जूता बनाते हैं आप उस फिल्ड में आप स्पेशलाइज करें यहां कि जिस भी शख्स को जो काम मिला है जो उसकी फितरत की हिसाब से है जो उसके खुद की अनासिर की हिसाब से है उसकी बन्याद पर उसकाम में महारत हासिल करना ही इनसाफ है और तीसरा Justice as non interference के इनसाफ के बन्याद है कि किसी भी तब्के की काम में कोई भी दूसरा तब्का या किसी और की इनसान की काम में कोई और दूसरा इनसान दखल ना दे क्योंकि हम जब दखल देंगे तो एक अलग तरीके का तनासे पैदा होगा वो बहतर समाज का जो इंसाफ के बुनियाद पर काइम होगा वो नहीं हो सकता तो इसलिए हर इंसान हर तब का जो इस समाज में रहता है दूसरे के कामों में दखल ना करें जो चौती चीज़ है जस्टिस वर्चू एंड गुड़नेस इंसाफ नेकी और अच्छाई है यारे कि जो चीज़ जिससे बदी फैलती हो जो इंसान के जिन्दगी के लिए बहतर नो हो जिससे इंसान खुश नहो सके जिस वो चीज़ इंसाफ नहीं हो सकती तो इंसाफ कि फित्रत है कि वो हमेशा नेकी के बन्याद पर कायम होगी जो अच्छा ही करेगी बेहतर ही करेगी ये उसकी अपनी खास खुसियाद है और पाच्वा हार्मोनियस रिलेशन्शिप जो बहमी तालुकात हों इन तबकात के बीच में वो हम आहंगी की बन्याद पर हो कोई इनसानी फित्रत में वो क्या चीज़े हैं जो उनको अलग अलग अनासर में अलग अलग तबकों में अलग अलग अजज़ा में बाढ़ती है इसको हमें समझने की जरूरत है वो एक समाज की तक्सीम करता है जो समाज है वो फर्द से लहदा नहीं है जो फर्द की जो कुवते हैं जो खुसोसियाद हैं वही चीज़ें बड़ी चल करके मुमलिकत का भी शकल अखियार करती है तो इसको समझने के लिए वो एक समाज को इनसान को और मुमलिकत की जिम्मेदारियों को भी तक्सीम करता है तीन इस्सों में तो पहला इनसानों की बात करते है वो कहता है कि हर इनसान के अंदर तीन तरह की अनासिर होते हैं पहला अकल का उसके रूह का दूसरा उसके हिम्मत का और तीसरा भूग का अक्ल विज्डम रीजन हिम्मत करेज तीसरा भूक जो उसका टेमपरेंस है हर इनसान के अंदर ये ये अनासर मौजूद है और ये भी उतना ही सच है कि हर इनसान के जो अंसर है कोई एक अंसर उसकी जिस्म पे उसकी पस्नालिटी पे उसकी शक्सियत पे हावी होता है गालिब होता है कुछ इनसान होते हैं जो दानिश्वर होते हैं जहीन होते हैं जो अकल की बन्याद पे कायम करते हैं के लिए अकल से बड़ी चीज कोई नहीं होती दूसरा होता है कुछ इंसान ऐसे भी मिलेंगे आपको कि उनके अंदर हिम्मत शुजाद और होसला काफी हावी होता है काफी गालिब होता है और तीसरे इंसान होते हैं जो सिर्व अपनी मुफाद की जरूरियात की पेट की भू के को बनाता है जब बहुत सारी लोग एक हम खयाल एक अनासर के मिलते हैं तो एक तरह का तबका बनाते हैं पहला जो जिसके अंदर रीजन होता है विस्डम होता है यह आकल और दानिशमंदी होती है वह लोग ख॥ envision होती है वो लोग हकमरां बनते है रूलिंग किलास होते है उस समाज के लिए, क्योंकि उनके अंदर ये सलाहियत होती है, कि गलत और सही के बीच में फर्क कर सकें, इखलाकियत और गार इखलाकियत के बीच में फर्क कर सकें, समाज के और ममलिकत के मुफाद में क्या बेहतर है, उसका फैसरा ले सकें, ये उनके अंदर ये सलाहियत होती इसलिए वो ruling class होती है उसके अंदर हुकमरानी का जजबा बहतर होता क्योंकि उनके अंदर वो सलाहियत होती है दूसरा जिसके अंदर शुजात है जिसके अंदर हिम्मत है वो इस बात के लिए होते हैं वो मुल्क की हिफाज़त के लिए जरूरी होते हैं उनको जो दूसरे तबक्यों को हम सोलजर कहते हैं जो सैनिक हैं जो मिलिटरी हैं उनके अंदर वो चीज़ें हावी होते हैं और तीस किनान जिसक्राइब करने वाले यह व्य समय शामिल और इन तीरों को एक मेडल की बुर्यात पर कैम करता है। को आ कि बॉल्ड कौनाइय यह जिसके इंदर गात विजग को से बनाए कि इनसाफ तभी काहिम होगा जब उस समाच में रहने वाले टबकाथ अपने अपने काम में महारत रखें और उसमें एक तवासन बनाया रखिए यानि कि इन सारे तीनों तबकाथ को कोई और काम करने की अजाज़त नहीं करता हैं उनकी वो कहते हैं कि आप अपनी काम में महारत रखिए दूसरे जो उनके हालात है वो अपने हिसाब से महारत रखेंगे यानि एक समाज की दर्जाबंदी एक बहतर समाज की लिए समाज की कि नजम को बताता है हिंदुस्तान में भी जो कास सिस्टम है जो वर्ण से डिफाइन होता है चार वर्णा होता है पहला ब्रहमन जिनको कहा जाता है वाईज हैं, दानिश्वर हैं अकल से काम लेते हैं दूसरा तबका हिंदुस्तान में च्छत्रियों का जो हिम्मत से सुजाश के काम लेते हूं जो सुलजर क्लास होते ह। तीसरा वाystem का जिनका काम है रोजी, रोटी का काम है कारुबार का काम है माधी जरुर्वतों को पूरा करने का काम है वाystemが लेकिन यहाँ पे अफलात्वन जो चौती और पांचवी जो दर्जा बंदी है हिंदुस्तान में उस जाती कि उसकी बात नहीं करता और इसे ये बात ये होती है कि जिस दौर में अफलातून अपने एथिंस में के सियासी हला से मुंतशिर होकर कि वो पूरे इधर उधर जाते हैं गोमने के लिए तीन शहरों में जहां तक खखर है कि वो एजिप्ट जाते हैं दूसरा एकली जाते हैं तीसरा सिसली जाते हैं और ये बात भी कहेंगे कि शायद वो हिंदुस्तान में आये हों और हिंदुस्तान के समाज से मतासिर होकर के उन्हों ने अपने समाज की दर्जा बंदी की हो जो गोल्ड, सिल् अफलातून मैं बता दूं कि अफलातून ऐसा मुफक्र नहीं था जिसमों सिर्फ इधर उधर बैट करके आम चेयर फिलोसफर नहीं था उसने काफी इधर उधर गया इन सारी चीजों को समझाने के लिए बताने के लिए एक नए तरही के का एकडमी कायम करता है जो जमाने में के एकडमीक्स एक हीरो होता था गृूक का उस से मतासर हो करके इसने एक एक एकडमी कायम कि उसका नाम भी एकडमी है जो आज भी तोटे फुटे हम हालात में कायम है और उसमें चाहता है कि वहाँ पे मियुजिक की भी क्लासेथ हों। मैइथमेटिक्स की भी क्लासेथ हों। तो इनसाफ और नहीं का खरति और थे हो। कहीं हुआ जी कि तौनिके बगहरेद तालिमी निजामें के हम फलसफी हुकमरां पैदा नहीं कर सकते हैं। क्योंकि फलसफी और दानिश्वर हुक्मरां पैदा नहीं होते हैं उन्हें बनाए जाते हैं और उनके बनाने के लिए बहतर तालिमी निजाम का होना जरूरी है और इस सोच को और अगर बहतर तालिमी निजाम है और बहतर हुक्मरां है और हर तब कि अपने अपने काम में महारत रखते हैं और किसी के काम में दखल नहीं देते और सब के बीच में हम आहंगी है यह सारी चीज़ें मिल करके उस समाज को एक मिसाली समाज बनाते हैं उस ममलिकत को एक मिसाली ममलिकत बनाते हैं और ये इस तस्वर के साथ जो अफलातून आगे चलता है और इस इन ख्यालों के साथ कि शायद ये मुम्किन हो कि इस समाज में भी इस दुनिया में भी हम जन्नत जैसा माहौल कायम कर सके इस ख्याल के साथ जब वो इटली का दौरा कर रहा था तो उस जमाने का जो जालिम हो हुकमरा था उससे वो मिलने गया जिसका नाम था डाइनोसियस फर्स्ट डाइनोसियस फर्स्ट को कहा कि एक आप एक ऐससे हुकमरा बन सकते हैं जो दानिश्वर हो जो अकल के बुनियात पे फैसला लेता हो जो गलत हो सही का फैसला लेता हो खैसला डाइनोसियस से फर्स्ट को ये बात पसंद नहीं आई और इसका नतीज़ा ये निकला कि उन्होंने अफलातून को गलाम बना करके मार्केट में बेच दिया बाजार में बेच दिया खैसला किसमत अच्छी रही अफलातून की कि उनके किसी दोस्त ने उन्हें खरीद लिया और फिर आजाद कर दिया किसी तरह से नाखुश हो करके दुबारा आते हैं यहाँ साथ साल की हुमर में फिर उन्होंने एक कोशिश की उसी सिसली में सिराकस जो जगह है वहांका जो हुक्मरा था इसध्र दावतनामा भेज़ा कि आप All और हमारे हुक्मरा को जो डैनोसियस सेकेंड है उसको समझाने की कोशिश कीजिए उनको एक फलसफी हुक्मरा मनाने की कोशिश कीजिए अफ लातून जाता है सिसली दुबारा लेकिन वहाँ पर देखता है कि जो डाइनोसियस सेकंड है वो भी संजीदा नहीं है कोई चीज सिखने के लिए अफसुदा होकर कि वापस वफिर चले आतने है एथिन्स में अगर आप तमाम जितने मुफक्र हैं ग्रीस में उन सब को देखेंगे तो उनको एक अलग तरीके के महबब दिखती है एथिन्स के साथ अपने शहरी मुमलिकत के साथ तमाम बुराईयों के बाद भी एथिन्स को एक बहतर बनाने की कोशिश में लगे रहते तो उनके जो सियासी नजरियाद हैं वो इस बात के लिए हैं कि किस तरह से एक बहतर निजाम हम ग्रीस में कायम करें तो ये एक ख्याल अफलाटून के भी जहन में रहा और इसलिए बहुत सारे उसने किदाबें लिखी अपालिजी, क्रीटोज, फिडिज इस सारे उसके एहम किदाबे भी हैं अफलाटून का जो सियासी नजरिया है उस पर जो पहरी तनकीद आती है वो उसके अपने ही शागर्द अरस्तूस ने दिया है जो अफलातून का जो सियासी नजरिया है जो इंसाफ जिसे वो इंसाफ काइम करना चाहता है वो इंसाफ एक मिसाली एक ममलिकत के लिए वो पुरी तरीके से मकमल तोर से हाली जिन्दगी के लिए हाल के जिन्दगी के लिए प्रैक्टिकल लाइफ के लिए फीजबल नहीं था ये आईडिया हम सिर्फ जन्नत में ही हासिल कर सकते हैं और इस दुन्या में जन्नत को हासिल करना नामुम्किन सथा तो इसे कुछ तनकीद अरस्तु ने उसका अपने शागिरत ने किया हमें भी अफलातून के जो इनसाफ को नजरिया है उसको तनकीदी निगाह से देखने की जरूरत है पहला हम आहंगी का नजरिया है वो ख्याली है वो कभी भी हकी की नहीं हो सकता कि एक समाज अलग अलग तबकात में बटा हो और उसके बीच में एक हम आहंगी हो वो इनसानी फित्रत के खिलाफ है दूसरा जो उसका इनसाफ का नजरिया है वो गैर जमुरी है और एक तानाशाही नजरिया है क्योंकि ऐसा इनसाफ ऐसा अदल जहां पे एक समाज में जो लोग बटे हुए हों वो अपने अपने कामों में ही सिर्फ महारत हासिल करें दूसरे तरह की काम ना सिखें और जो काम उनको दे दिया गया है वो उसके लाज़ा कोई काम ना करी यह गार जमुरी है और उसी तरीके से जिस तरह का वो मिसाली हुकमरा बनाने की कोशिश कर रहında थे फलसफी हुकमरा जिसको उन्होंने पूरी टाकत पूरा एक त्यारात पूरी जिम्मधारीयां दे दि और ये नजरिया इस बात की वजाहत नहीं करता कि हमें इनसाफ के जरूरत क्यूं है तो ये सारे तनकीद उनके हैं और इस बात का एहसास अफलातून को अपनी जाती जिन्दगी में हो गया हुग जो क्योंकि हम देखेंगे कि जो उसका जिन्दगी का आखरी मरहला था उसमें उसने एक खिदाब लिखी लौज और स्टेट्समैन मुदबिर और कवानी उसमें इस बात को रियलाइज किया उनुन कहा कि जो पहला उसकी खिदाब रिपबलिक है उसको हकीकत में लाया नहीं जा सक हुए 80 साल की उमर में अफलातून का अपना इंतकाल होता है 347 में बीसी में ये नजरिया इंसाफ जो अफलातून ने दिया था उसको हमने आज समझने की कोशिश की है अगली हम जब हम आप से बात करेंगे उसका मौदू होगा अफलातून का तालिमी नजरिया क्योंकि हमे एक फलसफी हुक्मरा को बनाता है क्योंकि अगर हम एक बहुती मशहूर मफक्र के वो याद करें रूसों उसने कहा कि जो अफलातून ने खिदाब लिखी है रिपबलिक जमोरियत वो खिदाब जो है इल्म की बहुत बड़ी खिदाब है और एजुकेशन पर बनी हुई एक सबसे बड़ी खिदाब है इसको ट्रिटाइज आफ एजुकेशन कहता है मजीद जानकारी के लिए आप इस पते पर राब्ता कायम कर सकते हैं आज की लिए बस इतना ही एक नए उन्वान के साथ आप से फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए आदाब आप से बस्ते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो और आता